जब देवीलाल ने बंसीलाल को हथकड़ी लगवाकर भिवानी के बाजारों में घुमाया। नमस्कार, मैं गौरव और आप देख रहे हैं N1Live हरियाणा। हरियाणा की राजनीति तीन लालों, चौधरी बंसीलाल, चौधरी देवीलाल, चौधरी भजन लाल के इर्द गिर्द घूमती रही है। इन तीनों लालों ने प्रदेश पर करीब 27 साल तक शासन किया। तीनों लालों के बीच राजनीतिक वर्चस्व की लड़ाई एक समय चरम सीमा पर पहुंच गई। एक वक्त ऐसा आया जब देवीलाल से कम अनुभवी बंसीलाल को कांग्रेस ने मुख्यमंत्री बना दिया। ऐसे में ताऊ कांग्रेस से किनारा कर गए। फिर एक वक्त ऐसा आया जब एक लाल ने दूसरे लाल की पूरी सरकार गिरा दी। उन्नीस सौ उनासी में भजनलाल ने ताऊ की सरकार गिरा दी और खुद मुख्यमंत्री बन बैठे। इसके बाद भजनलाल से देवीलाल की कभी नहीं बनी। एक किस्सा यह भी है कि ताऊ देवीलाल ने पहली बार मुख्यमंत्री बनने के बाद हरियाणा के दबंग लाल बंसीलाल को हथकड़ी लगवा दी। हथकड़ी लगवाकर चौधरी बंसीलाल को भिवानी के बाजारों में घुमाया गया। एक दिन के लिए बंसीलाल लोकअप में भी रहे। यह किस्सा है साल उन्नीस सौ सतहत्तर का। तारीख 25 अगस्त दोपहरी के वक्त भिवानी में एक शख्स को पुलिस एक जीप में लाती है। पुलिस की घेराबंदी में इस शख्स को पुलिस ने हथकड़ी लगा रखी है। भिवानी के कोर्ट परिसर में इस शख्स को लाया जाता है। इस दृश्य को देखने के लिए हजारों लोगों की भीड़ जमा है। लोग नारेबाजी भी करते हैं। यह कोई फिल्मी सीन नहीं था, रियल सीन था और हथकड़ी में कोई साधारण व्यक्ति नहीं था। ये थे हरियाणा के दो बार के मुख्यमंत्री रह चुके चौधरी बंसीलाल। 24 अगस्त उन्नीस सौ सत्तर को पुलिस बंसीलाल के घर पहुंचती है। नोटिस देकर उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है। भ्रष्टाचार के केस के सिलसिले में उन्हें गिरफ्तार किया जाता है। अगले दिन उन्हें कोर्ट में ले जाया जाता है। हथकड़ी लगाकर पुलिस उन्हें भिवानी की सड़कों और बाजारों से ही लेकर जाती है। उस समय चौधरी देवीलाल मुख्यमंत्री थे। जून उन्नीस सौ सत्तर के विधानसभा चुनाव में चौधरी देवीलाल की जनता पार्टी ने 75 सीटों पर जीत दर्ज की थी। इक्कीस जून उन्नीस सौ सत्तर को पहली बार देवीलाल मुख्यमंत्री बने। दरअसल चौधरी बंसीलाल को सबक सिखाने और सार्वजनिक रूप से बेइज्जत करने के मकसद से देवीलाल ने चौधरी बंसीलाल को गिरफ्तार करवाया। हथकड़ी लगवाकर उन्हें खुली जीप में भी घुमाया गया। ये थी हमारी खास रिपोर्ट।